बिग बॉस के घर के अंदर अब आखिरकार प्रियंका चाहर चोदरी से कौन माफी माँग रहा है जी हाँ आपको बता दें कि घर की एक सदस्या अब अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रियंका चोदरी से माफी माँग रही है और कह रही है कि प्रियंका प्लीज मुझे माफ कर जैसा पहले कभी भी नहीं हुआ, कंटेश्टनस अब एक दूसरे से माफी मांगते हो नज़रा रहे हैं, जिसमें से एक हैं प्रियंका चहर चोदरी, जिससे तो एक ऐसी सदसे माफी मांग रही है, जिसके बारे में कभी कोई सोच भी नहीं सकता, कि ये सदसे किसी से माफी भी मांग सकती है, किसी क्यागे हाथ भी जोड सकती है, क्यूंकि एक ऐसी सदसे है, जिसने घर के अंदर सबसे पहले जगड़ा करना शुरू कर दिया था, कौन सी है वो कंटेश्टनेड और क्यूं माफी मांग रही है वो प्रियंका चाहर चोदरी से, चलिए आपको बताते हैं लेकि इससे पहले चैनल पर अगर आप पहली बनाए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें, आपको बता दें कि बिग बॉस के घर के अंदर अब सिर्फ और सिर्फ नो सदस से बच गए हैं, और ऐसे में दु उद्री से भी माफी मांग डाली है, आपको बता दें कि प्रियंक का टीना और अर्चना गौतम तीनों एक साथ बैटे हुई होती हैं और बाचीत कर रही होती हैं, ऐसे में अर्चना गौतम सीथा टीना से कहते हैं कि टीना जब से तुम्हारी मम्मी घर के अंदर आई है, त इसलिए मैंने ये तैके लिया है, कि अब मैं आगे तुम्हारे साथ ऐसा बिहेवियर नहीं करूँगी, जिसके बाद सीधा सीधा अर्चना ये भी कहती हैं कि घर के अंदर मैंने कई सदस्यों को काफी भला बुरा का है, जिसमें कास को का था और प्रियंका चोदरी को भी का जिसके जवा में प्रियंका कहती हैं कि तुमने विकास को कुछ भी का हो, लेकिन सबसे ज़ादा बुरी चीज़ें तो तुमने मुझे कही हैं, जि हाँ, जिसके जवा में प्रियंका अर्चना कहती हैं कि हाँ, मुझे याद है, मैंने तुमारे साथ काफी लड़ाईयां की ह मैंने तुम्हारे साथ काफी बुरा भी किया है इसलिए प्रियंका प्लीज मुझे माफ कर दो जिसमें अब अर्चना गौतम पहली बार प्रियंका चेहर चोदरी से माफी मांगती हुना दरा रही है और ये कह रही हैं कि अब जो कुछ भी हुआ हमें भूल जाना चाहिए पुरानी सारी बाते हमें भूल जाने चाहिए क्योंकि अब हम बहुत आगे बढ़ गए हैं शो का फिनाले बहुत करीब आ गया है और बहुत जल्द हम एक दूसरे के साथ दूर भी हो जाएंगे इसलिए प्लीज प्रियंका मुझे माफ कर दो जिसके जवाब में प्रियंका कहती हैं कि हाँ घर के अंदर हम सब ने एक दूसरे के साथ कई लड़ाईयां की हैं और सिचुएशन ही ऐसी थी कि हम सब ऐसी बातें करने में मजबूर हो जाते थे इसलिए हम सब ने एक दूसरे नियूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें